BJP MP और बॉलीवुड एक्ट्रेस Kangana Ranaut ने इस बार कुछ ऐसा कर दिया है जिसके बाद उनकी ही पार्टी को उनसे दूरी बनानी पड़ी और बकायदा अपनी सफाई में स्टेटमेंट भी जारी करना पड़ा। तो हुआ कुछ ऐसा कि अपनी आने वाली फिल्म इमरजेंसी के प्रमोशन में व्यस्त कंगना ने दैनिक भास्कर को एक इंटरव्यू दिया, जहां उनसे पूछा गया कि अभी हाल ही में Bangladesh में जो राजनीतिक उथल-पुथल और हिंसा हुई है, क्या भारत ने भी वैसी स्थिति हो सकती है, जिस पर कंगना ने Kisan Andolan की तुलना Bangladesh की घटना से कर दी। कंगना ने कहा कि अभी हमारे देश का नेतृत्व तो मजबूत हाथों में है, अगर यही प्रतिनिधित्व कुछ कमजोर लोग करते तो यहां भी वैसे ही हालात हो सकते थे। Kisan Andolan में रेप हो रहे थे, लोगों की लाशें टंगी हुई थी, आंदोलन के नाम पर देश में आगजनी फैलाई जा रही थी। बिल वापस ले लिए गए तो आंदोलन बैठे किसान चौंक गए, क्योंकि बिल के बहाने वो भी इस देश में Bangladesh जैसी स्थिति पैदा करना चाहते थे। बाकायदा उसके लिए आंदोलनकारियों ने प्लानिंग भी कर ली थी, जिसमें अमेरिका और चीन जैसे विदेशी ताकतें भी उनके साथ थी। इस पर कांग्रेस की मीडिया प्रमुख सुप्रिया श्रीनेत ने पलटवार करते हुए भारतीय जनता पार्टी से कई सवाल पूछ डाले। सवाल थे, ये बीजेपी का मत है या कंगना जी की निजी राय है? क्या सरकार भी मानती है कि अमेरिका और चीन जैसे देश हमारे निजी मामलों में दखल दे रहे हैं? अगर हां तो सरकार ने विदेशी ताकतों को रोकने के लिए क्या कदम उठाए हैं? आगे कहा, किसानों को इससे पहले भी बीजेपी नेताओं ने खूब अपशब्द बोले थे, अन्नदाताओं को आतंकवादी कहा था। इस मामले में कांग्रेस नेता और लोकसभा प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने बीजेपी पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि किसानों से किए गए वादे को पूरा करने में नाकाम मोदी सरकार का दुष्प्रचार तंत्र लगातार किसानों का अपमान करने में जुटा हुआ है। 378 दिन चले मैराथन संघर्ष के दौरान 700 साथियों का बलिदान देने वाले किसानों को भाजपा सांसद द्वारा बलात्कारी और विदेशी ताकतों का नुमाइंदा कहना भाजपा की किसान विरोधी नीति और नियत का एक और सबूत है। नरेंद्र मोदी और भाजपा कितनी भी साजिश कर ले, इंडिया किसानों को एमएसपी की कानूनी गारंटी दिलवा कर रहेगा। कंगना के इस बयान के बाद बीजेपी ने उनसे पल्ला झाड़ते हुए एक विज्ञप्ति जारी की है, एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की है, जिसमें पार्टी ने इस बयान को कंगना की निजी राय बताई और अपनी असहमति भी दर्ज कराई। साथ ही साथ Kangana Ranaut सहित अन्य नेताओं से भविष्य में ऐसी बयानबाजी से बचने की चेतावनी भी दे डाली। कंगना के विवादित बोल बीजेपी के लिए मुसीबत बन गए, क्योंकि इस साल अक्टूबर महीने में हरियाणा में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और Kisan Andolan में पंजाब के साथ-साथ हरियाणा में भी किसान शामिल हैं, जिसे देखते हुए बीजेपी सांसद का किसानों को बलात्कारी और हत्यारा बोलना पार्टी के विधानसभा चुनाव की तैयारी को बैकफुट पर ढकेल सकता है।